कि इस वीडियो में Facebook Par Story Nahi Lag Raha Hai, आपने बहुत तेम झाम कर लिया है फिर भी Facebook Par Story नहीं लगा पा रहे। यकीन मानो ये वीडियो देख लो, Facebook Par Story हंड्रेड परसेंट लग जाएगी, गारंटी देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना, अपना फेसबुक को अपडेट कर लेना। होता क्या है कि बहुत दिन से अगर आप अपने फेसबुक को अपडेट नहीं करते हैं फिर भी ये प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो सकती है। ठीक है, यहाँ पे मेरा अपडेट है, मैं अपडेट करते रहता हूँ। अगर आपने अपडेट नहीं किया है तो आपको अपडेट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद अपने मोबाइल का आपको इंटरनेट चेक करना है। मैं स्टेप बताते चल रहा हूँ, आपको वही स्टेप करना। कभी-कभी होता क्या है कि आप परेशान रहते हैं और आपके मोबाइल का इंटरनेट चल ही नहीं रहा। कैसे चेक करना, यूट्यूब पे जाओ, देखो वीडियो चल रही है तो इसका मतलब इंटरनेट चल रहा है, या गूगल क्रोम पे कुछ सर्च करके देख लो, अगर सर्च हो रहा है इसका मतलब इंटरनेट चल रहा है। इंटरनेट चल रहा है उसके बाद भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो एक बार अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, अपडेट कर लिया, इंटरनेट क्रॉस चेक कर लिया, अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लिया, प्रॉब्लम सॉल्व। अगर नहीं होती है, अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, तो उसके लिए अब चलेंगे फेसबुक की सेटिंग पे। जो फेसबुक एप्लीकेशन है उसकी सेटिंग पे चलते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, फेसबुक पे क्लिक करेंगे, ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे। अगर यहाँ से नहीं मिलता आपको तो नीचे सेटिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ऐप्स को ढूंढ लेंगे, ऐप्स पे क्लिक करेंगे, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक कर देंगे। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे फेसबुक को ढूंढ लेना होगा। चलिए नीचे आते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मुझे फेसबुक मिल चुका है, मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो सबसे पहले आपको फोर्स स्टॉप करके कर देना है। ठीक है, अब आपको देखना है अगर अभी भी स्टोरी नहीं लग रही है तो एक ऑप्शन आपको यहाँ पे डाटा यूजेस का दिखाई देगा। डाटा यूजेस पे क्लिक करेंगे तो होता क्या है, यहाँ पे अगर आपका मोबाइल डाटा डिसेबल है या डिसेबल वाईफाई है, कभी-कभी आपको कहीं ऑफिस में गए, कहीं पे गए, वाईफाई मिल गया या आप किसने किसी से हॉटस्पॉट आपने ले लिया और फेसबुक पे स्टोरी लगाना शुरू कर दिया, अगर यहाँ पे डिसेबल है तो स्टोरी नहीं लगेगी, फेसबुक नहीं चलेगा। तो इसको क्या करना है, यहाँ से बंद कर देना है। अगर मोबाइल डाटा डिसेबल है तो इसको भी यहाँ से बंद कर देना है। अगर ये भी प्रॉब्लम आपकी ओके है, सही है, तो डाटा यूजेस पे क्लिक नहीं, इसके बाद आपको स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करना और क्लियर कैच कर देना है। क्लियर कैच के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो बैक करेंगे, कभी-कभी परमिशंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जितनी परमिशंस है सारी अलाउ कर देना। मेरे में देख सकते हैं कैमरे की परमिशंस अलाउ होनी चाहिए, कंटेंट, माइक्रोफोन, फ़ोन, स्टोरेज, इतनी परमिशंस आपको अलाउ होनी चाहिए। इतना करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, ठीक है, तो स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करो, मैनेज ऐप, मैनेज स्पेस पे क्लिक करो, उसके बाद डिलीट कर दो, डिलीट एप्लीकेशन डाटा, क्योंकि एप्लीकेशन डाटा जो है उसको पूरा डिलीट करो, अपनी फेसबुक आईडी को अब फेसबुक आईडी पासवर्ड डाल करके फिर से लॉगिन करो, फिर से स्टोरी लगाओ, हंड्रेड परसेंट स्टोरी लगेगी आपकी। ठीक है, तो एक बार पूरा फेसबुक का जो पूरा क्लियर कर देना है डाटा आपको, एकदम क्लीन कर देना, उसके बाद स्टोरी लगाना है, लगे।